नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों apple ने अपनी वर्ल्ड वाइड डेवलपर कॉन्फ्रेंस में आईफोन्स के लिए अपने नए सॉफ्टवेयर ios 16 को शोकेस किया है और इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूं ios 16 में आने वाले सारे मेजर चेंजेस की जानकारी। मेरा नाम है सिद्धार्थ और आप देख रहे हैं TechnoAddictsIndia. दोस्तों apple ने ios 16 के डेवलपर बीटा 1 को रिलीज कर दिया है और इसका पब्लिक बीटा दोस्तों जुलाई के फर्स्ट वीक में हमें देखने को मिलेगा। दोस्तों ios 16 का ये सॉफ्टवेयर हमें iPhone 8 ऑनवर्ड्स ही देखने को मिलेगा, यानी कि अब हमें iPhone 6, 6s, 7 और 7s में ios 16 देखने को नहीं मिलेगा। चलिए दोस्तों अब बात करते हैं कि ios 16 में हमें क्या चेंजेस देखने को मिलते हैं। दोस्तों जो सबसे बड़ा चेंज हमें यहाँ पर देखने को मिलता है वो मिलता है iPhone के लॉक स्क्रीन पे। आप यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं कि ios 16 में iPhone के लॉक स्क्रीन को कंप्लीटली रीडिजाइन कर दिया गया है। आप दोस्तों यहाँ पर लेफ्ट साइड में देख सकते हैं कि ios 15 में हमें लॉक स्क्रीन कैसा देखने को मिलता था और राइट साइड में ios 16 में अब हमें लॉक स्क्रीन कैसा देखने को मिलता है। यहाँ पर दोस्तों अब हम अपने iPhone के लॉक स्क्रीन को कस्टमाइज भी कर सकते हैं। जब दोस्तों हम अपने फ़ोन की स्क्रीन को अनलॉक करने के बाद उसके ऊपर ऐसे प्रेस करके रखेंगे तो हमें ये कस्टमाइज का ऑप्शन देखने को मिलेगा। इस कस्टमाइज वाले ऑप्शन पे ऊपर टैप करके दोस्तों हमें ये ऑप्शन देखने को मिलते हैं ऐड न्यू के। इस ऐड न्यू वाले ऑप्शन के ऊपर टैप करके दोस्तों हम यहाँ से डिफरेंट वॉलपेपर्स को चूज कर सकते हैं अपने लॉक स्क्रीन पे ऐड करने के लिए। इसके अलावा दोस्तों हम यहाँ से ऊपर से इनमें से किसी ऑप्शन को भी अपने आईफोन के लॉक स्क्रीन पे सेट कर सकते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल अगर हम यहाँ पर इस वेदर वाले ऑप्शन को चूज करते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर वेदर का एनिमेशन हमें देखने को मिलेगा हमारे आईफोन के लॉक स्क्रीन पर। इसी के साथ साथ दोस्तों यहाँ पर जो हमें ये टाइम देखने को मिल रहा है, इस टाइम के दोस्तों फॉन्ट को और कलर को भी हम यहाँ पर चेंज कर सकते हैं। अगर हम यहाँ पर इसके ऊपर टैप करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हमें डिफरेंट फॉन्ट्स के ऑप्शन देखने को मिलते हैं। यहाँ से हम इन फॉन्ट को चेंज कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों हम यहाँ से इसके कलर को भी चेंज कर सकते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों यहाँ पर हम टाइम और डेट को चेंज कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों अगर हम यहाँ पर इस प्लस बटन के ऊपर टैप करते हैं तो यहाँ से दोस्तों हम विजेट्स भी ऐड कर सकते हैं अपने आईफोन के लॉक स्क्रीन पर। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हमें डिफरेंट विजेट्स देखने को मिल रहे हैं जो कि हम अपने आईफोन के लॉक स्क्रीन पर ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हमें ये टेम्परेचर का विजिट देखने को मिलता है। यहाँ से अगर हम इसको यहाँ पर टैप करते हैं तो ये टेम्परेचर का विजिट आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारे लॉक स्क्रीन पर ऐड हो गया है। इसके अलावा दोस्तों हम यहाँ पर कैलेंडर विजिट भी ऐड कर सकते हैं और यहाँ पर एक्टिविटी विजिट भी ऐड कर सकते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों हम यहाँ पर एक साथ चार विजिट्स को ऐड कर सकते हैं लॉक स्क्रीन पर। उसके बाद दोस्तों हम यहाँ पर इस डन वाले ऑप्शन के ऊपर टैप करके यहाँ पर इस लॉक स्क्रीन को सेव कर सकते हैं। एक और चेंज दोस्तों जो हमें यहाँ पर लॉक स्क्रीन पे देखने को मिलता है कि अब हम यहाँ पर एक से ज़्यादा लॉक स्क्रीन को भी सेट कर सकते हैं अपने आईफोन में। अगर हम दोस्तों यहाँ पर इस प्लस वाले ऑप्शन के ऊपर टैप करते हैं तो यहाँ से दोस्तों हम दूसरे लॉक स्क्रीन को भी कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। चलिए यहाँ पर इस वॉलपेपर को चूज कर लेते हैं।
अगर हम यहाँ पर इस वॉलपेपर को चूज करते हैं और डन पर टैप करते हैं तो यहाँ पर आप दोस्तों देख सकते हैं कि अब हमें यहाँ पर दो लॉक स्क्रीन देखने को मिल रहे हैं जो अभी हमने सेट किए हैं। इसी तरीके से दोस्तों आप और भी लॉक स्क्रीन यहाँ पर ऐड कर सकते हैं अपने आईफोन में। इसके अलावा दोस्तों अब यहाँ पर नोटिफिकेशन में भी चेंज किया गया है हमारे लॉक स्क्रीन में, और अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारे आईफोन में नोटिफिकेशन अब हमें यहाँ पर नीचे की तरफ देखने को मिलते हैं। तो ये एक नोटिफिकेशन में भी हमें एक ये चेंज देखने को मिलता है हमारे आईफोन के लॉक स्क्रीन में। इसके अलावा दोस्तों एक और नई चीज़ हमें देखने को मिलती है हमारे लॉक स्क्रीन में, जो कि है लाइव एक्टिविटीज़, जिसमें दोस्तों आप लाइव एक्टिविटीज़ जैसे कि किसी मैच के स्कोर को या फिर अपने वर्कआउट को लाइव देख सकते हैं अपने आईफोन के लॉक स्क्रीन पर। इसके अलावा दोस्तों अब आप यहाँ पर अपने डिफरेंट फोकस मोड को अपने डिफरेंट लॉक स्क्रीन के साथ अटैच भी कर सकते हैं। जैसे कि अगर मैं यहाँ पर डू नॉट डिस्टर्ब मोड को सिलेक्ट कर लेता हूँ इस लॉक स्क्रीन के साथ, तो जब भी मैं दोस्तों अपने फ़ोन में डू नॉट डिस्टर्ब मोड को ऑन करूंगा तो ऑटोमेटिकली मेरे आईफोन में ये वाला लॉक स्क्रीन यहाँ पर ऑन हो जाएगा। चलिए देखते हैं कि ये फीचर कैसे काम करेगा। अगर मैं दोस्तों यहाँ पर अपने फ़ोन में कंट्रोल सेंटर को ओपन करता हूँ और यहाँ से डू नॉट डिस्टर्ब वाले फोकस मोड को ऑन कर देता हूँ, तो उसके बाद अगर मैं अपने फ़ोन को यहाँ से लॉक करता हूँ तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ऑटोमेटिकली मेरे फ़ोन का लॉक स्क्रीन वहाँ पर उस फोकस मोड से रिलेटेड सेट हो गया है। तो यहाँ पर दोस्तों फोकस मोड को भी डिफरेंट लॉक स्क्रीन के साथ यहाँ पर लिंक कर दिया गया है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर फोकस मोड में एक और चेंज देखने को मिलता है। यहाँ पर दोस्तों अगर हम iOS 16 में किसी फोकस मोड में जाते हैं तो यहाँ पर दोस्तों नीचे आप ये, ये नया ऑप्शन देख सकते हैं फोकस फिल्टर का। अगर हम यहाँ पर दोस्तों लेफ्ट साइड में iOS 15 में देखते हैं तो यहाँ पर ये फोकस फिल्टर का ऑप्शन हमें देखने को नहीं मिलता है। तो ये फोकस फिल्टर का ऑप्शन यहाँ पर iOS 16 में नया ऐड किया गया है। यहाँ पर दोस्तों आप अपने फोकस मोड में फिल्टर्स को ऐड कर सकते हैं। जैसे कि दोस्तों आप यहाँ पर सफारी में ऐड कर सकते हैं उन वेबसाइट्स को जिनको आप इस फोकस मोड के साथ यूज करना चाहते हैं। उसके बाद दोस्तों जब आप इस फोकस मोड को ऐड करेंगे तो आप सफारी में सिर्फ उन वेबसाइट्स को देख पाएंगे जिनको आपने इस फोकस मोड के साथ लिंक किया है। ऐसे ही दोस्तों आप यहाँ पर मेल्स, मैसेजेस और कैलेंडर में डिफरेंट फोकस फिल्टर्स को ऐड कर सकते हैं। नेक्स्ट चेंज दोस्तों हमें देखने को मिलता है मैसेजेस ऐप में। मैसेजेस में दोस्तों अब आप अपने सेंट मैसेज को यहाँ पर दोस्तों अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पर एडिट कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर हमें एक और नया ऑप्शन देखने को मिलता है मैसेजेस में अंडू सेंड का। अगर हम इस अंडू सेंड वाले ऑप्शन के ऊपर टैप करते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारा मैसेज यहाँ से गायब हो गया है। इसके अलावा दोस्तों अब हम मैसेजेस में किसी भी रेड मैसेज को मार्क एज अनरेड भी कर सकते हैं। नेक्स्ट चेंज दोस्तों हमें देखने को मिलता है शेयर प्ले फीचर में। शेयर प्ले फीचर में दोस्तों जब आप अपनी फेस टाइम कॉल में इस शेयर प्ले बटन के ऊपर प्रेस करते हैं तो अब आप यहां पर दोस्तों iOS 16 में देख सकते हैं उन सारी ऐप्स की लिस्ट जो शेयर प्ले को सपोर्ट करती हैं।
इसके अलावा दोस्तों शेयर प्ले फीचर अब हमें फेस टाइम कॉल के अलावा मैसेजेस में भी देखने को मिलता है। जब हम दोस्तों अपनी मैसेजेस ऐप में जाते हैं और यहाँ पर किसी भी ऐसी ऐप को ओपन करते हैं जो शेयर प्ले को सपोर्ट करती है, तो हमें यहाँ पर वो ऑप्शन देखने को मिलता है। चलिए दोस्तों यहाँ पर डिमॉन्स्ट्रेशन के लिए इस म्यूजिक ऐप के ऊपर टैप कर देते हैं। अब आप दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर शेयर रिसेंटली प्लेड का ऑप्शन देखने को मिलता है। जब हम यहाँ पर इसके ऊपर टैप करेंगे तो यहाँ पर आप दोस्तों देख सकते हैं कि यहाँ से हम अपने इस म्यूजिक को अपने मैसेजेस के थ्रू शेयर कर पाएंगे। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर हमें मैसेजेस में डिक्टेशन में भी कुछ चेंजेस देखने को मिलते हैं। मैसेजेस में दोस्तों हम यहाँ पर इस डिक्टेशन वाले ऑप्शन के ऊपर टैप करके अपने मैसेजेस को डिक्टेट कर सकते हैं। iOS 16 में दोस्तों अब आप यहाँ पर डिक्टेशन के साथ साथ टाइप भी कर सकते हैं। इसी के साथ साथ दोस्तों अब आप यहाँ पर किसी भी टेक्स्ट को ऐसे हाईलाइट करके उसको डिक्टेशन से रिप्लेस भी कर सकते हैं इस तरीके से। वाई। तो अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि अब आप मैसेजेस में डिक्टेशन और टाइपिंग को दोनों को एक साथ कर सकते हैं। नेक्स्ट चेंज दोस्तों हमें देखने को मिलता है लाइव टेक्स्ट फीचर में। पहले दोस्तों ये लाइव टेक्स्ट फीचर हमें सिर्फ फोटोज में ही देखने को मिलता था, लेकिन अब दोस्तों iOS 16 में ये लाइव टेक्स्ट फीचर अब हमें वीडियोस में भी देखने को मिलेगा। यहाँ पर दोस्तों हम अगर अपनी फोटोज लाइब्रेरी में किसी वीडियो को ओपन करते हैं और यहाँ पर इस वीडियो को अगर यहाँ पर पॉज कर देते हैं तो पॉज होने के बाद दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इस वीडियो में अब हमें ये लाइव टेक्स्ट का बटन देखने को मिलता है। जब हम इस लाइव टेक्स्ट वाले बटन के ऊपर यहाँ पर प्रेस करते हैं तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर डिफरेंट टेक्स्ट हाईलाइट हो गए हैं। तो इस तरीके से दोस्तों अब आप iOS 16 में अपनी वीडियोस में भी लाइव टेक्स्ट फीचर को यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों अब हमें लाइव टेक्स्ट फीचर में क्विक एक्शंस भी देखने को मिलेंगे, जिसमें आप अपने फोटोज में मौजूद करेंसीज को कन्वर्ट कर सकते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि अगर हम यहाँ पर इसके ऊपर प्रेस करते हैं तो आप यहाँ पर डॉलर से रुपीस का कन्वर्जन देख सकते हैं। तो इस तरीके के क्विक एक्शंस अब हमें देखने को मिलेंगे लाइव टेक्स्ट फीचर में। इसी के साथ साथ दोस्तों आप इस क्विक एक्शन वाले ऑप्शन की मदद से डिफरेंट लैंग्वेज को ट्रांसलेट भी कर सकते हैं बड़ी आसानी से। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर एक और बड़ा ही इंटरेस्टिंग फीचर अब ऐड किया गया है कि अब आप यहाँ पर अपनी फोटोज में मौजूद किसी भी इमेज को इस तरीके से यहाँ पर ऐसे सिलेक्ट करके ऐसे ड्रैग करके किसी और ऐप में पेस्ट कर सकते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि अगर मैं यहाँ पर अपनी मैसेजेस ऐप में जाता हूँ तो यहाँ पर इस इमेज को मैंने ड्रैग करके अगर मैं यहाँ पर छोड़ देता हूँ तो ये इमेज हमारे यहाँ पर मैसेजेस में आ जाएगी। तो इस तरीके से अब आप अपनी किसी भी फोटो में मौजूद किसी भी इमेज को बड़ी आसानी से उठाकर किसी भी दूसरी जगह पर पेस्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट चेंज दोस्तों हमें देखने को मिलता है स्पॉटलाइट सर्च में। स्पॉटलाइट सर्च को दोस्तों अब यहाँ पर iOS 16 में थोड़ा और बेहतर बना दिया गया है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर एक चेंज हमें देखने को मिलता है कि अब हमें यहाँ पर अपने आईफोन के होम स्क्रीन पर नीचे ही स्पॉटलाइट सर्च का ये बटन दे दिया गया है। अब हम डायरेक्टली यहाँ पर इस बटन के ऊपर टैप करके अपने फोन में स्पॉटलाइट सर्च में जा सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों स्पॉटलाइट सर्च में अब आप लाइव टेक्स्ट फीचर की मदद से अपनी फोटोज में मौजूद टेक्स्ट को भी सर्च कर सकते हैं।
इसके अलावा दोस्तों अब हम यहाँ पर अपनी स्पॉटलाइट सर्च में एक्शंस को भी डाल सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर अगर मैं सेट प्रेस करता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मुझे सीरी सजेशन में टॉर्च का ऑप्शन देखने को मिला है। यहाँ से दोस्तों मैं शॉर्टकट्स को भी कॉन्फ़िगर कर सकता हूँ और डिफरेंट एक्शन को भी यहाँ पर कर सकता हूँ अपनी स्पॉटलाइट सर्च की मदद से। नेक्स्ट चेंज दोस्तों हमें देखने को मिलता है मेल ऐप में। मेल ऐप में आप यहाँ पर देख सकते हैं कि अब जब हम अपनी मेल ऐप को पहली बार ओपन करते हैं तो हमें यह नया स्प्लैश स्क्रीन देखने को मिलता है, जिसमें यहाँ पर मेंशन्ड है कि यहाँ पर अब आप अपनी ईमेल्स को शेड्यूल कर सकते हैं, यहाँ पर आप ईमेल्स के रिमाइंडर डाल सकते हैं और अपनी ईमेल्स को अंडू सेंड भी कर सकते हैं। तो ये कुछ चेंजेस हैं दोस्तों जो यहाँ पर हमें मेल ऐप में देखने को मिलते हैं। इसके अलावा दोस्तों अब हमें क्विक नोट्स भी देखने को मिलते हैं अपने आईफोन में iOS 16 में। नेक्स्ट चेंज दोस्तों हमें देखने को मिलता है फैमिली शेयरिंग से रिलेटेड। जब हम दोस्तों अपने फ़ोन की सेटिंग्स में जाते हैं तो यहाँ पर दोस्तों अब आप ऊपर ऑप्शन ये देख सकते हैं कि यहाँ पर आपको ये फैमिली का ऑप्शन देखने को मिलता है। अगर हम दोस्तों यहाँ पर iOS 15 में सेटिंग्स पर नजर डालें तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये फैमिली का ऑप्शन हमें iOS 15 में देखने को नहीं मिलता है। इस फैमिली शेयरिंग वाले ऑप्शन से दोस्तों हम अपने डिफरेंट ऐप्स को, सब्सक्रिप्शंस को और परचेजेस को अपने फैमिली के पाँच मेंबर्स के साथ शेयर कर सकते हैं। यहाँ पर आप दोस्तों देख सकते हैं कि मैंने अपने अलावा यहाँ पर अपने फैमिली के दो मेंबर्स को भी ऐड किया हुआ है। इसके अलावा दोस्तों अब आप यहाँ पर अपने बच्चों के लिए पेरेंटल कंट्रोल को भी ऐड कर सकते हैं। आप यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं कि यहाँ पर मैंने अपने बेटे को फैमिली शेयरिंग में ऐड किया हुआ है। अगर मैं यहाँ पर दोस्तों इस ऑप्शन के ऊपर टैप करता हूँ और यहाँ पर स्क्रीन टाइम वाले ऑप्शन में जाता हूँ तो स्क्रीन टाइम वाले ऑप्शन में दोस्तों यहाँ पर मैं अपने डिफरेंट पेरेंटल कंट्रोल्स को सेट कर सकता हूँ ऐप्स के लिए, बुक्स के लिए, मूवीज़ के लिए, टीवी शोज़ के लिए और म्यूजिक के लिए। यहाँ से दोस्तों मैं डिफरेंट ऐप्स की यूसेज लिमिट को सेट कर सकता हूँ। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर हमें ये नया ऑप्शन भी देखने को मिलता है फैमिली चेकलिस्ट का। अगर हम इसके ऊपर टैप करते हैं दोस्तों तो यहाँ से दोस्तों हम कम्युनिकेशन लिमिट्स को सेट कर सकते हैं। यहाँ से अपनी फैमिली के बच्चों की यहाँ पर सेटिंग्स को अपडेट कर सकते हैं। यहाँ से अपने फैमिली के मेडिकल आईडी को ऐड कर सकते हैं, फैमिली की लोकेशन शेयरिंग की कॉन्फ़िगरेशन को चेंज कर सकते हैं और रिकवरी कॉन्टैक्ट को यहाँ से सेट कर सकते हैं। तो ये फैमिली चेकलिस्ट का ऑप्शन भी दोस्तों iOS 16 में नया देखने को मिलता है। नेक्स्ट चेंज दोस्तों हमें देखने को मिलता है फोटोज ऐप में। फोटोज ऐप में दोस्तों अब हमें iCloud शेयर्ड फोटो लाइब्रेरी का ऑप्शन देखने को मिलता है, जिसमें दोस्तों एक iCloud की शेयर्ड फोटो लाइब्रेरी बनती है जिसको हम अपनी फैमिली के पाँच मेंबर्स के साथ शेयर कर सकते हैं। अगर हम दोस्तों यहाँ पर इस फॉर you वाले ऑप्शन में जाते हैं तो यहाँ पर दोस्तों आपको ये शेयरिंग सजेशन वाला ऑप्शन देखने को मिलता है। अगर हम दोस्तों यहाँ पर iOS 15 पर नजर डालें तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये शेयरिंग सजेशन वाला ऑप्शन यहाँ पर iOS 15 में हमें देखने को नहीं मिलता है। यहाँ से दोस्तों आप इनमें से किसी भी एल्बम को अपने फ्रेंड्स के साथ यहाँ पर शेयर कर सकते हैं। जब दोस्तों आप अपने फ्रेंड्स के साथ एल्बम को शेयर कर लेंगे तो आपके फ्रेंड्स और आप उस एल्बम में फ़ोटोज़ को ऐड कर पाएंगे और एक दूसरे के साथ शेयर कर पाएंगे।
अगर दोस्तों हम इस एल्बम को यहाँ पर शेयर करना चाहते हैं तो जब हम इसके ऊपर टैप करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर शेयर विद फ्रेंड्स का ऑप्शन देखने को मिलता है। जब हम इसके ऊपर नेक्स्ट के ऊपर टैप करते हैं तो यहाँ से दोस्तों हम ऐड कर सकते हैं उन लोगों को जिनके साथ इस एल्बम को हम यहाँ पर शेयर करना चाहते हैं। जब हम यहाँ से दोस्तों किसी को यहाँ पर ऐड कर देंगे तो यहाँ पर हम इस शेयर इन मैसेजेस वाले ऑप्शन के ऊपर टैप करके इस एल्बम का लिंक उस पर्सन के साथ शेयर कर पाएंगे और वो पर्सन दोस्तों इस iCloud link के ऊपर टैप करके उस एल्बम के में अपनी फ़ोटोज़ को ऐड कर पाएगा। यहाँ पर आप दोस्तों देख सकते हैं कि ये शेयर्ड एल्बम का ऑप्शन यहाँ पर देखने को मिल रहा है मैसेजेस में। अगर हम यहाँ पर इस सेंड मैसेज के ऊपर टैप करेंगे दोस्तों तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर ये मैसेज देखने को मिल रहा है कि सेंट वाया iCloud। तो यहाँ पर ये एल्बम दोस्तों हमारे यहाँ पर इस मेंबर के साथ शेयर हो गई है। इसी के साथ साथ दोस्तों जब फ्यूचर में हम अपनी इस कैमरा ऐप को ओपन करेंगे तो ऊपर यहाँ पर हमें ये ऑप्शन देखने को मिलेगा यहाँ पर शेयरिंग का। यहाँ से ही दोस्तों आप उस ऑप्शन को सिलेक्ट कर पाएंगे कि जिस फोटो को आप क्लिक कर रहे हैं कि उसको आप शेयर्ड एल्बम में ऐड करना चाहते हैं कि नहीं। इसके अलावा दोस्तों एक और चेंज हमें iOS 16 में देखने को मिलता है कि, कि अब हमें अपनी फोटोज़ ऐप में हिडन और रिसेंटली डिलीट फोटो को लॉक करने का ऑप्शन मिलता है। यहाँ पर दोस्तों आप लेफ्ट साइड में देख सकते हैं कि iOS 15 में रिसेंटली डिलीटेड के आगे यहाँ पर कोई लॉक का ऑप्शन आपको देखने को नहीं मिलता है, जबकि यहाँ पर iOS 16 में आप रिसेंटली डिलीटेड के आगे देख सकते हैं कि यहाँ पर लॉक का आइकन देखने को मिलता है। इसका मतलब ये है कि यहाँ पर हमारा रिसेंटली डिलीटेड फोल्डर अब लॉक्ड है। जब तक हम अपने फेस आईडी से इसको अनलॉक नहीं करेंगे तब तक हम अपने रिसेंटली डिलीटेड फोल्डर को यहाँ पर देख नहीं पाएंगे। तो ये एक और अच्छी चीज़ ऐड की गई है iOS 16 में। नेक्स्ट चेंज दोस्तों हमें देखने को मिलता है प्राइवेसी में। जब हम दोस्तों अपने फ़ोन की सेटिंग में यहाँ पर प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी वाले ऑप्शन में जाते हैं तो यहाँ पर दोस्तों नीचे अगर हम जाते हैं तो यहाँ पर हमें ये ऑप्शन देखने को मिलता है सेफ्टी चेक का। इस ऑप्शन से दोस्तों हम दूसरे लोगों के साथ अपने सेव्ड पासवर्ड, लोकेशन डेटा और पर्सनल डेटा के एक्सेस को हटा सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि मेंशन्ड है कि if circumstances और trust level change, safety check allows you to disconnect from people, apps and devices you no longer want to be connected to. तो यहाँ पर दोस्तों प्राइवेसी से रिलेटेड एक अच्छा फीचर ऐड किया गया है iOS 16 में। नेक्स्ट चेंज दोस्तों यहाँ पर हमें देखने को मिलता है कि अब हमें यहाँ पर अपने एयरपॉड्स के साथ पर्सनलाइज्ड स्पेशल ऑडियो देखने को मिलता है। जब हम दोस्तों अपने एयरपॉड्स को अपने फ़ोन के साथ कनेक्ट करते हैं और उसके बाद दोस्तों हम अपने फ़ोन की सेटिंग्स में जाते हैं तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि अब हमें एयरपॉड्स का ऑप्शन ऊपर ही देखने को मिलता है। जब हम इस ऑप्शन के ऊपर यहाँ पर टैप करते हैं तो यहाँ पर आप नीचे जाके देख सकते हैं यहाँ पर आपको स्पेशल ऑडियो वाले सेक्शन में एक नया ऑप्शन देखने को मिलता है, सेटअप पर्सनलाइज स्पेशल ऑडियो। यहाँ से दोस्तों आप अपने फ़ोन की ट्रू डेप्थ कैमरे की मदद से अपने लिए पर्सनलाइज स्पेशल ऑडियो की सेटिंग को सेट कर सकते हैं। अगर आप दोस्तों देखना चाहते हैं कि ये फीचर कैसे काम करता है तो आप यहाँ पर see and how it works वाले ऑप्शन के ऊपर टैप करके ये देख सकते हैं कि ये फीचर कैसे काम करता है। इसके अलावा दोस्तों एक चेंज यहाँ पर हमें देखने को मिलता है फिटनेस ऐप में। फिटनेस ऐप में दोस्तों अब आप बिना अपनी apple वॉच के अपने आईफोन की मदद से अपने स्टेप्स को ट्रैक कर सकते हैं आईफोन के जायरोस्कोप की मदद से।
इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर थर्ड पार्टी ऐप से भी आप अपने डेटा को यहाँ पर इंपोर्ट कर सकते हैं अपनी फिटनेस ऐप में, जिससे आप अपनी एक्टिविटी रिंग्स को क्लोज कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर कुछ चेंजेस हमें देखने को मिलते हैं वॉलेट ऐप में, Apple पे से रिलेटेड, मैप से रिलेटेड और न्यूज़ ऐप से रिलेटेड। लेकिन दोस्तों ये सारे ही चेंज इंडिया के लिए रेलेवेंट नहीं है, इसलिए मैं इन चेंजेस के बारे में इस वीडियो में बात नहीं कर रहा हूँ। तो दोस्तों ये थे वो सारे मेजर चेंजेस जो हमें यहाँ पर iOS 16 के बीटा 1 में देखने को मिलते हैं। हमें उम्मीद है कि आपको ये वीडियो यूजफुल लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों और परिवार के लोगों के साथ शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे जब भी हमारा कोई नया वीडियो आए तो आपको उसकी जानकारी मिल सके। धन्यवाद।